Hello friends, you are most welcome in my YouTube channel Super Commerce आज का जो टॉपिक है वो है production possibility curve के points के बारे में It means production possibility curve जो हम last video में पढ़ चुके हैं उसमें points कहां कहां होते हैं अंदर हो सकते हैं, इसके उपर हो सकते हैं या फिर बाहर हो सकते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने production possibility curve का वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज सबसे पहले आप उस वीडियो को देखकर यह है पता कर ले कि production possibility curve क्या होता है क्योंकि अगर अभी तक आपको यही नहीं पता कि production possibility curve क्या है तो आपको यह वीडियो समझ में नहीं आएगा एक्टॉल ऑउट्पुट क्या होता है पोटेंशियल आउट्पुट होता है मतलाником तेक्चिया परकर फ्रिपट एक्षॉर्सॉर्स इंड टेक्नॉल्रिजी सिन्हो अपिर्पी अ क ही क्या कहलाता है potential output और जब कोई भी फर्म इस output पर पहुंजाती है इस output को produce कर रही होती है तो वो अपनी maximum capacity को यूज कर सकती है इससे ज्यादा वो output तभी produce कर पाएगी जब वो अपनी resources को increase करे या फिर technology को improve करे actual output अब actual output में actual output होता है कि वो वास्ता में कितना उत्पादन कर रही है actual में in reality में कितना produce हो रहा है तो level of output which is actually attained is called actual output और यह depend करता है कि हम अपने resources को कितने use कर सकते हैं जब हम सारे sources को use करते हैं तो वो potential output कहलाता है लेकिन जब हम कम resources use कर रहे हैं तो क्या हो सकता है कि actual output कम होता है potential output से यानि resources आपके पास पूरे हैं लेकिन आप पूरे resources use ना करके उससे बहुत कम resources use कर रहे हो तो obviously आपका output कम आएगा production कम होगा तो वहाँ पर जो actual output जो receive हो रहा है वो बहुत कम है उस output से जो आप produce कर सकते हो जब आप अपने resources को पूरी तरह से use करोगे लेकिन जब आप resources को पूरी तरह से use करते हो तो जो actual output होता है वही potential output होता है यानि actual output is लेकिन in long run जब आप resources में increase कर लेते हो technology में improve कर लेते हो तो जो actual output हो बहुत ज्यादा होता है potential output से means जो production है आपकी capacity से ज्यादा हो जाता है क्योंकि resources increase हो गए है और technology improve हो गई है तो potential output और actual output को माइन में रखना क्योंकि इन दौनों के basis पर ही आगे जो points है उनसे related useful चीजे बताई जाएंगी तो यह production possibility curve है जहाँ पर यह x-axis है जहाँ पर good x को show किया गया है और y-axis पर good y को show किया गया है तो सबसे जो पहला point है वह कहा सकते है इस कोई भी economy या या फिक कोई भी firm अगर produce करती है तो उसकी जो possibilities है वह production possibility curve के ऊपर कहीं भी आ सकती है जैसे यहां पर यह points यह बन गये हैं यह production possibility curve के ऊपर ही है इसका क्या मतला है कि अगर यह points production possibility curve के ऊपर हो तो इसका मतला है कि firm या फिर economy अपने अपने resources को पूरी तरह से utilize कर रही है दूसरे words में efficient utilization of resources या अच्छे से utilize हो रहा है और इसी level को हम क्या कहते है potential output यानि जो production possibility curve है आपने पहले ही पढ़ा होगा कि जो production possibility curve है वह यह शो करता है कि कोई भी economy या firm maximum output कितना produce कर सकती है अगर points कर के ऊपर है तो उसका मतलब यह है कि maximum output है इससे ज्यादा output तभी receive होगा जब resources बढ़ जाएंगे या फिर technology improve हो जाएगी अब जो second condition है points की वह होता है अंदर पीपीची के अंदर भी हो सकता है जैसे यहाँ पर यह red color का point शो किया गया है यह production possibility curve के अंदर है जो यह है शो करता है कि production कम हो रहा है क्योंकि जो production possibility curve के ऊपर point है वह तो maximum output को शो करते हैं तो जो अंदर का point है वह क्या शो करेगा कम output इसमीं जितना output produce कर सकते हैं उससे कम output receive हो रहा है अगर point अंदर हो तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि obviously output कम हो रहा है तो हम resources को कम यूज कर रहे हैं इक means under utilization of resources और दूसरे words पर हम इसको बोल सकता है inefficient utilization of resources यहाँ पर क्या होता है कि जो actual output means जितना आप produce कर रहे हो वह कम होता है less than होता है potential level of output potential level of output यानि maximum output जो पॉइंट होते हैं वह maximum output को show करते हैं तो maximum output एक economy जितना produce कर सकती है उससे actual output क्या है कम है क्योंकि point production possibility curve के अंदर है यानि obviously कम production हो रहा है दोनों ही goods goods y और goods x का थर्ड जो पॉइंट है वह होता है outside the PPC यानि point production possibility curve के बाहर है यह green color का जो point दिया गया है यह production possibility curve के बाहर है जो क्या show करता है यानि ज्यादा से ज्यादा output को show कर रहा है यह short run में possible नहीं है इसको gain करना यह सिर्थ तभी possible है जब हम resources को बढ़ा दे technology को improve कर दे और यह possible short term में तो short time में तो possible नहीं होता इसके लिए एक लंबा time चाहिए long run period चाहिए तो यह short run में अगर question में आये कि क्या हम short run में production possibility के कर बाहर का point अचीव कर सकते है तो अज़र होगा नहीं कि short run में possible नहीं है क्यों क्यों क्योंकि short period of time में हम अपने technology को improve नहीं कर सकते हम अपने resources को बढ़ा नहीं सकते उसके time चाहिए होता है लेकिन अगर long run में पुछा जाए तो हां यह possible है कि हम बाहर के point को achieve कर सकते है एक पींस हम potential output को बढ़ा सकते हैं actual output हमारा ज़्यादा हो सकता है potential output से अगर resources बढ़ा दिये गए और या फिर technology को improve कर दिया जाए जो कि long time में possible है short time में नहीं possible है अब यह question आता है कि can we never achieve the points outside the PPC यानि क्या हम production possibility के curve का जो बाहर का point होता है उसे हम कभी achieve नहीं कर सकते तो answer होता है नहीं we can achieve the points outside the PPC यानि production possibility curve के जो बाहर points दिये गए है यानि जब production जादा हो तो हम उसको achieve तो कर सकते हैं लेकिन उसकी सरफ एक ही condition है resources को बढ़ाओ या फिर technology को improve कर या फिर दोनों में changes हो और यह कभ है long time में अगर यह possible हो जाए यानि resources बढ़ जाए technology improve हो जाए तो क्या होगा तो production possibility curve हमारा shift हो जाएगा या फिर rotate हो जाएगा अब यह shift क्या होता है rotation क्या होता है इसके बारे में हम next video में पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो बहुत जादा लंबा हो जाएगा तो प्लीज अगर यह आपको वीडियो समझने आया हो पसंद आया हो तो इसको like जरूर कीजिए subscribe कीजिए क्योंकि subscribe करने पर हमारे बहुत सारे useful वीडियो आपको मिलेंगे बिल्कुल free और subscribe करने के बाद bell icon को hit जरूर कीजिए उसके बाद ही notifications मिलेंगी यह YouTube का एक rule है और जादा से जादा अपने friends को share कीजिए क्योंकि उनका भी थोड़ा सा फायदा हो जाए थैंक यू